आपके सामने हम लोग आई हैं शंक्राय गुर्कुल के उस होनहार छात्र से मिलने जिन्होंने 19 विद्यारतियों में अपना स्थान पाया जिनका हाल ही में भारतिय भायु सेना में सेलेक्शन होगा है तो मैं संदी प्लांबा आपको मिलवाता हूं मोनु बडेस्रा गाओं में आज हम हैं विवानी इस्टिक गाओं में बडेस्रा जो अपने आपने काफी बड़ा पुराना लंबा इतिहास लेके चलता हुआ उसी तिहास में आज मोनु जो शंक्राय गुरुकुल के छात्र हैं अपने सफलता की कहानी हमारे नक्षे कदम पर चलके हासल की चलिए एक बार मोनु से बाते करते हैं और इस लड़के से मिलने का विशेश मतलब भी है क्योंकि ये चात्र जो है मेरे उन चात्रों में से एक था जिसके लिए अंग्रेजी एक बहुत बड़ा रोड़ा थी ऐस पहलवान में इसका गुरुकुल का नाम और घर का नाम पहलवान ही है और फेस्बूप के भी अपने आपको मोनु पहलवान ही कहता है रेसलर है यह देखिए आप इसके कान भी जो है तो चलिए मोनु से मिलते हैं मोनु बैटा यह जो आपने एरफोस वाई ग्रूप में अब के परवार में आपको ले के कैसा मैसूस हो रहा है आपको कुछ बताना चाहोगे लोगों को ताकि आप उनके ले कु़्चा बने सर मेरे को बहुत अच्छा फील हो रहा है कि मेरा एर फोर्स में सेलेक्शन हो आए और बहुत दिनों से आचा थी कि हमारे परिवार को जोग की जरूरत भी थी जिसके लिए मैनत करना भी जरूरी था जिसके मेरे एक बड़ा बाई था जो कि आर्मी की तयारी करता था जिसके उ जोब की सक्त जूररत थी तो इसलिए मतलब इंगलिस का मेरे लिए बहुत टफ था लेकिन संदीप सर ने इतनी महनत करवाई कि हमारी बहुत जबरदस्त तयारी करवाई मतलब कहने के कोई अंदाजा नहीं है कि इतनी महनत करवाई है सर ने हम मतलब कुछ सब्द नहीं तो इस सरलार्थ को देखते हैं हम यह कह सकते हैं कुछ भी बंदा अगर करने प्याए तो कुछ कर सकता है तो बेटा जैसे आप श्रिंक्राय गुर्कुल में रहे आपने कितना समय वहां पर बताया सर्व वहां पर मैंने लग बग तीन महिने वहां पर समय बताया बहुत अच्छा सिथान है और मैं और बच्चों से वियासा करूँगा कि वहां पर जाएं और वहां की जो फैसलेटी हैं इनको ध्यान में रखते हुए महनत करें और एक लक्षे की प्राप्ति के और जाने के ल मोनू पहलवान से लेकर और वायू से नगा योध्धा बनना इस बच्चे के लिए नहीं बलकि इसके परिवार के लिए भी बड़ी गरों की बात है मैं आपको आज इनके परिवार से भी मिलवाऊंगा क्योंकि ग्रामिन दिरहाद में जब एक बच्चा इस प्रकार सब और जैसे लोगडाउन खुल जाता है आपके किसमत को एक लोगडाउन हम खोलने के लिए त्यार है बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्यू बिल्टाइब